पश्चिम बंगाल में पांचवें चरण का चुनावी दंगल जारी है। पांचवें चरण में पैंतालीस सीटों के लिए मतदान हो रहा है, लेकिन उससे पहले एक बार फिर भाजपा की सच्चाई सबके सामने आ गई। बंगाल में भाजपा एक बार फिर बल के दम पर मतदाताओं पर दबाव बना रही है। इस दौरान कई पोलिंग बूथों से हिंसा की खबरें सामने आई। तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने वर्धमान उत्तर विधानसभा क्षेत्र में भाजपा के दो पोलिंग बूथ एजेंटों की कथित तौर पर पिटाई कर दी। जानकारी के मुताबिक टी एम सी कार्यकर्ताओं ने बूथ संख्या साठ, इकसठ, बहत्तर और तिरसठ पर बीजेपी एजेंटों की पिटाई की। टी एम सी ने आरोप लगाया कि मीना खान में बूथ संख्या एक सौ चौदह पर एक कच्चा बम फेंका गया। टी एम सी का आरोप है कि I S F cadre के बूथ पर कच्चे बम फेंके गए। टी एम सी ने आरोप लगाया कि सी आर पी एफ कर्मी मतदान प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पूर्व वर्धमान में मतदाताओं को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं। जानिए टी एम सी ने किन किन पोलिंग बूथों पर हिंसा का दावा किया। वर्धमान दक्षिण का बूथ नंबर दो सौ तेरह, टी एम सी का आरोप वर्धमान दक्षिण के बूथ नंबर दो सौ तेरह पर सी आर पी एफ कर्मी मतदान प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर रहे हैं, वहीं भाजपा कार्यकर्ता वोटिंग को प्रभावित कर रहे हैं। धूपगुड़ी बूथ नंबर एक सौ सत्तावन, टी एम सी का आरोप धूपगुड़ी इलाके में बूथ नंबर एक सौ सत्तावन पर सी आर पी एफ एक विकलांग व्यक्ति को वोट डालने नहीं दे रहा। मायनागुरी बूथ नंबर दो सौ तेईस, टी एम सी ने दावा किया कि मायनगरी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के बूथ नंबर दो सौ तेईस पे भाजपा कार्यकर्ता मतदाताओं को वोट डालने में बाधित कर रहे हैं। टी एम सी ने आरोप लगाया कि सी आर पी एफ कर्मियों ने टी एम सी कार्यकर्ताओं पर हमला किया। इसके अलावा पूर्वी वर्धमान निर्वाचन क्षेत्र में मतदाताओं को भी परेशान किया जा रहा है। बहरहाल बंगाल में तीन चरणों के चुनाव फिलहाल बाकी है, लेकिन कोरोना के बढ़ते संकट को देखते हुए चुनाव आयोग ने मतदान से पूर्व प्रचार का शोर थमने की अवधि अड़तालीस घंटे से बढ़ाकर बहत्तर घंटे कर दी है। खैर, जीत का स्वाद कौन चखता है ये तो दो मई को ही साफ होगा, लेकिन इतना तो साफ है कि इन चुनावों के बाद बंगाल से लेकर दिल्ली तक का सियासी रुख बदल जाएगा। Bureau report, the fact India.